दोस्तों IPL 2020 19 सितंबर से यूएई में शुरू होने जा रही है, लेकिन KKR फैंस को टीम की फर्स्ट मैच के लिए थोड़ा ज़्यादा इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि KKR टीम की पहला मैच मुंबई इंडियंस के साथ 23 तारीख को देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले KKR फैंस के लिए बहुत ही बड़ी खुशी की खबर कि टीकेआर यानी कि टीम मंगो नाइट राइडर्स की टीम सीपीएल 2020 में चैंपियन बन चुका है। जी हाँ दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको KKR टीम से जुड़ी हुई चार बहुत ही बड़ी गुड न्यूज देने वाला हूँ। eoin morgan के चोट को लेकर बड़ी अपडेट है, तो वीडियो काफी कमाल का होने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। और पिछले वाले वीडियो में 650 लाइक्स का टारगेट था, आप लोगों ने काफी जल्द कंप्लीट कर चुके हैं। तो इस वीडियो में टीकेआर टीम की चैंपियन बनने की खुशी में एम रखते हैं 750 लाइक्स का। मुझे पता है आप लोग इसे भी कंप्लीट कर देंगे। और अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा, ताकि डेली वीडियो सब मिस ना कर जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें सीपीएल 2020 के बारे में, तो आपको बता दूं सीपीएल 2020 खत्म हो चुका है और टीकेआर की टीम चौथी बार के लिए चैंपियन बन चुकी है। जी हां दोस्तों, Brendon McCullum के अंदर टीकेआर टीम के सभी प्लेयर्स का परफॉर्मेंस इस साल देखने लायक था और इसीलिए शुरू से ही लगातार 12 मैच जीत के सीपीएल 2020 का खिताब भी जीत चुके हैं। दोस्तों आपको बता दूं सेंट लूसिया जोक्स टीम ने पहले बल्लेबाजी करके 154 रन बनाए थे और टीकेआर टीम के सभी गेंदबाजों से काफी कमाल का गेंदबाजी देखने को मिला, जहां पर कप्तान किरण पोलार्ड ने 4 ओवर में 30 रन देके 4 विकेट ले चुके हैं। अब दोस्तों टीकेआर की टीम जब बल्लेबाजी करने उतरे तो उनका शुरुआत काफी खराब रहा, क्योंकि टीम ने 2 विकेट मात्र 19 रन पर गंवा दिए थे। लेकिन दोस्तों लिंडन सिमंस को डेरेन ब्रावो का साथ मिला और दोनों ने बेहतरीन पारी खेल के बिना विकेट गंवाए टीकेआर को 8 विकेट से जिता चुके हैं। तो दोस्तों टीकेआर की टीम ने चौथी बार के लिए सीपीएल का खिताब जीत चुके हैं। और आपको बता दूं team owner Shahrukh Khan match जीतने के बाद खुशी से झूम उठे और बैक टू बैक काफी सारे फोटो सोशल नेटवर्किंग साइट पर पोस्ट कर चुके हैं। आप देख पा रहे होंगे बादशाह शाहरुख खान पूरा मैच अपने टीवी स्क्रीन पर देखे और टीकेआर के चैंपियन बनते ही टीवी के साथ सेल्फी लेते हुए काफी सारे फोटोज भी पोस्ट कर चुके हैं। तो टीकेआर की सीपीएल जीतने पर आप कितना खुश हुए नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना। उसके बाद नेक्स्ट गुड न्यूज के बारे में बात करें तो यह है KKR टीम की प्रैक्टिस मैच को लेकर। तो दोस्तों आपको बता दूं कल KKR टीम ने डेथ ओवर फिल्म नाम से एक वीडियो kkr.in site पर पोस्ट किए, जहां पर team death over match practice करते दिखाई दिया है। जी हां दोस्तों, टीम ने शुभमन गिल के साथ कमलेश नागरकोटी को रखा और गेंदबाजी के लिए शिवम मवी के साथ संदीप वॉरियर को। तो टारगेट था 24 गेंदों में 51 रन, जो शुभमन गिल को कमलेश नागरकोटी को साथ लेते हुए बनाना था। यानी कि आप समझ पा रहे होंगे ऐसा सिचुएशन तैयार किया गया कि किसी मैच में मान लीजिए शुभमन गिल को छोड़कर मिडिल ऑर्डर सभी आउट हो गए तो सिर्फ कमलेश नागरकोटी है जो थोड़ा बहुत बल्लेबाजी भी कर सकते हैं। तो दोस्तों क्या शुभमन गिल और कमलेश नागरकोटी ये रन बना पाएगा या शिवम मवी और संदीप वॉरियर मिलकर डिफेंड कर देगा? तो बस ये पूरा वीडियो आपको kkr.in site में और मेरा सेकंड चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में है। आप चाहे तो वो वीडियो देख सकते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं KKR टीम ने अपना नया टीम बस भी तैयार कर चुके हैं, जिसका फोटो कल अपने फैंस को दिखा चुके हैं।
तो आपको एक बार दिखा दूं, काफी कमाल का आर्ट वर्क है, जहां पर कप्तान Dinesh Karthik, Andre Russell, Sunil Narine, Pat Cummins, Eoin Morgan और नीतीश राणा का फोटो देखने को मिला। उसके बाद नेक्स्ट गुड न्यूज के बारे में बात करें जो कि है eoin morgan के चोट को लेकर, तो eoin morgan बिल्कुल फिट है और आज ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड सीरीज में खेलने वाला है। दोस्तों आपको बता दूं, आज से ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड की ओडीआई सीरीज शुरू होने वाला है और सेकेंड T20 match में eoin morgan को चोट लगने के कारण उनका उंगली डिसलोकेट हो गई थी। उसके बाद टीम फिजियो ने आके उंगली सीधा किए और eoin morgan को दोबारा से फील्ड करते देखा गया था। मैच खत्म होने के बाद उन्होंने एक्सरे भी कराए और गुड न्यूज ऐसा है कि eoin morgan अभी पूरी तरीके से फिट है और फर्स्ट ओडीआई मैच से ही खेलने वाले हैं। और दोस्तों आपको बता दूं, आप सोच रहे होंगे सुनील नरीन को क्यों सीपीएल की फाइनल मैच में देखने को नहीं मिला, तो आपको बता दूं कल टॉस के बाद कप्तान किरण पोलार्ड ने बताया कि सुनील नरीन अभी पूरी तरीके से फिट नहीं है तो उनको आराम दिया गया है। तो हो सकता है सुनील नरीन आईपीएल से पहले कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, इसीलिए रेस्ट ले चुके हैं। और आखिरी गुड न्यूज के बारे में बात करें तो दोस्तों आपको बता दूं, इंग्लैंड ऑस्ट्रेलियन प्लेयर्स को लेकर एक बहुत ही बड़ा बयान वेंकी मैसूर ने दे चुके हैं। तो बात ऐसा है कि सुनने को मिला दुबई में प्लेयर्स को डायरेक्ट एक बायोसिक्योर बबल में से आईपीएल की बायोसिक्योर बबल में अलाउ किया जाएगा, लेकिन समस्या है कि अबू धाबी में कोविड केसेस बढ़ने के कारण कोविड रूल काफी स्ट्रिक्ट किया गया है, तो अबू धाबी में किसी को भी क्वारंटीन के बिना अलाउ नहीं किया जाएगा। पर दोस्तों आपको बता दूं, विंकी मैसूर ने बता चुके हैं कि अबू धाबी में भी आईपीएल प्लेयर्स को एक्स्ट्रा परमिशन मिल चुका है, तो प्लेयर्स को इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया सीरीज के बायोसिक्योर बबल में से डायरेक्ट आईपीएल के बायोसिक्योर बबल में अलाउ किया जाएगा। तो ये काफी बड़ा एक गुड न्यूज है कि eoin morgan, पैट कमिंस और टॉम बैंटन शुरू से ही अवेलेबल रहेंगे। तो दोस्तों ये थी 4 गुड न्यूज जो मैं आपको इस वीडियो में बता दिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया तो एक लाइक के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।